Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग। I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आपके चेहरे पे भी बहुत ज़्यादा झाइयाँ आ गई है, दाग धब्बे हैं आपके चेहरे पे, आपके चेहरे पे बिल्कुल भी निखार नहीं है। आप चाहते हैं कि आपके चेहरे की झाइयाँ ठीक हो जाएं, दाग धब्बे ठीक हो जाएं, तो फ्रेंड्स आज का फेस पैक जो है बहुत ही कमाल का होने वाला है। इसे लगाने से आपके चेहरे की झाइयाँ, दाग धब्बे, आपके चेहरे पे धूप की वजह से अगर टेनिंग हो चुकी है उसे भी ठीक करना चाहते हैं तो ये फेस पैक बहुत ही शानदार है। इसे लगाने से आपके चेहरे की झाइयाँ, दाग धब्बे तो दूर होंगे, साथ में आपके चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आने वाला है। तो फ्रेंड्स, झाइयों की प्रॉब्लम से परेशान है तो ये फेस पैक ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाना और लगाना बहुत आसान है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं ये फेस पैक बनाना कैसे है। तो फ्रेंड्स, इस फेस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ milk powder. Friends, milk powder जो है हमारे चेहरे की झाइयों को दूर करता है, दाग धब्बों को दूर करता है, हमारे चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो लाता है, हमारी स्किन को बहुत अच्छा कर देता है, सॉफ्ट बना देता है हमारी स्किन को। और झाइयों की, दाग धब्बों की प्रॉब्लम दूर करने के साथ साथ हमारे चेहरे पे जो धूप की वजह से टेनिंग हो जाती है उसे भी ठीक करता है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच मिल्क पाउडर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ी सी कस्तूरी हल्दी ले रही हूँ। फ्रेंड्स, आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है तो आप किचन वाली ले सकते हैं, बिल्कुल चुटकी भर हल्दी लेनी है। उसके बाद आपको लेना है टमाटर का रस। तो फ्रेंड्स, मैंने आधा टमाटर लिया है, उसका रस लेना है इसके अंदर। फ्रेंड्स, टमाटर का रस जो है हमारी झाइयों को दूर करता है, दाग धब्बों को दूर करता है। तो फ्रेंड, टमाटर जो है हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, हमारे कलर को फेयर भी बनाता है, धूप की वजह से जो टेनिंग हो जाती है उसे भी दूर करता है। तो यहाँ पे मैंने टमाटर का रस लिया है, एक चम्मच के करीब टमाटर का रस लिया है। और ये जो आधा कटा हुआ टमाटर है इसको भी यूज़ करना है, इसको साइड में एक बार रख देना है। तो यहाँ पे आपको टमाटर, आधा टमाटर का रस लेना है। उसके बाद आपको लेना है दही। दही हमारे चेहरे के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारे चेहरे के दाग धब्बों को, झाइयों को दूर करता है, हमारे कलर को फेयर बनाता है। दही से हमारे चेहरे की झाइयाँ जो है वो धीरे धीरे चली जाती है। तो इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके आपको दही डालना है और अच्छे से ये फेस पैक मिक्स करना है। फ्रेंड्स, इस फेस पैक से आपके चेहरे की जो झाइयाँ हैं वो तो दूर होगी, साथ में आपके चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे हैं वो दूर हो जाएंगे। आपके कलर को फेयर बनाना चाहते हैं तब भी आप ये फेस पैक लगा सकते हैं, लेकिन ये झाइयों पे, दाग धब्बों पे ये फेस पैक बहुत काम करता है। आप इसे एक हफ्ते तक रोज़ लगाइए, इससे आपके चेहरे की झाइयाँ, दाग धब्बे जो है बहुत लाइट हो जाएंगे। फ्रेंड्स, एक साथ तो नहीं जाएंगे, कोई भी फेस पैक लगाएं तो होम रेमेडी क्या करती है, धीरे धीरे काम कर कोई भी होम रेमेडी लगा ले लेकिन वो धीरे धीरे काम करती है। एक बार में ही लगाने से कोई भी झाइयाँ जाती नहीं है, टाइम लगता है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन आपके चेहरे की झाइयाँ जो है वो चली जाएगी। तो आपको ये जो रेमेडी है यूज़ करना है, रोज़ लगाना है सात दिन तक। उसके बाद इसे आप एक दिन छोड़ के एक दिन लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छी रेमेडी है, इसे ट्राई कीजिएगा। इसे लगाने से आपके चेहरे पे खुद को आपको फ़र्क पता चलेगा। तो चलिए फटाफट से देखते हैं ये फेस पैक लगाना कैसे है।
तो फ्रेंड्स, इस फेस पैक को लगाने से पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश करना है, उसी के बाद इसे लगाना है। तो एक बात का ध्यान रखें, आप कोई भी फेस पैक लगाएं अपने चेहरे को अच्छे से साफ़ करें, उसी के बाद फेस पैक लगाएं, नहीं तो कोई भी फेस पैक काम भी नहीं करेगा। तो पूरे चेहरे पे आपको इसे लगा लेना है और इसे लगा करके आपको छोड़ देना है पंद्रह मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे पूरे चेहरे पे लगा लिया है। इसे लगा करके मैं पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दूंगी। पंद्रह मिनट के बाद आपको क्या करना है, वो जो टमाटर हमने बचाया था उसी टमाटर को लेना है। ये आधा कटा हुआ टमाटर है जो बच गया था, उसे क्या करना है, उसी से अपने पूरे चेहरे पे मसाज करनी है। जब आपको इसे पंद्रह मिनट तक लगा के रखना है, जब पंद्रह मिनट हो जाए तो उसी के बाद मसाज करनी है। तो पूरे चेहरे पे आपको मसाज करनी है। ये हल्का सा सूख जाएगा फेस पैक जो है, पूरा नहीं सुखाना है। जब पंद्रह मिनट हो जाए तो हल्का सा सूख जाएगा। उसके बाद टमाटर से पूरे चेहरे पे आपको मसाज करनी है। मसाज करने के बाद अपने फेस को वॉश कर लेना है। तो फ्रेंड्स, मसाज के बाद मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है। ठंडे पानी से मैंने अपने चेहरे को धो लिया है। तो मेरी स्किन पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छा ग्लो आ चुका है, मेरे चेहरे पे बहुत अच्छा निखार आ चुका है। फ्रेंड्स, अगर आप भी चाहते हैं आपके चेहरे की जो प्रॉब्लम है, दाग धब्बों की, झाइयों की दूर हो जाएं, अपने कलर को फेयर बनाना चाहते हैं, अपने चेहरे की जो प्रॉब्लम है उसे दूर करना चाहते हैं, आपके चेहरे पे धूप की वजह से टेनिंग हो चुकी है और धूप की वजह से टेनिंग हो ही जाती है जब भी बाहर निकलते हैं तो तो उसे दूर करना चाहते हैं तो ये फेस पैक ज़रूर ट्राई करें। इसे लगाने से आपके चेहरे पे आपको खुद को फ़र्क नज़र आएगा, आपकी स्किन बहुत अच्छी होने वाली है। तो आप देख सकते हैं मेरे चेहरे पे काफ़ी अच्छा निखार आ चुका है, मेरी स्किन जो है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है। तो ये फेस पैक ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको भी आज का वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये फेस पैक आपको कैसा लगा है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।